शाम का सुहाना समय है और एक एक्साइटिंग मैच की शुरुआत होने जा रही है आज पिछ काफी ड्राइ लग रही है स्पिनर्ज आज एक बड़ी भूमी का निभा सकते हैं कैप्टन ने यहां टॉस जीत कर तुरंथी बल्ले बाजी का निर्ने ले लिया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों की खिलाडी जो आज मैदान में उतरेंगे स्वागत है आप सबका इस शानदार स्टेडियम में अमपाइज नई गेन के साथ पिछ की तरफ बढ़ते हुए ओपनर्स फील्ड में आते हुए दर्शक पूरे जोस से उनका स्वागत करते हुए तेज गेन बास को लाया गया है सब्सक्राइब इनिंग्स की पहली गेन के लिए वागत क्लीन बाक्री टेरन पूरी तरह नियन तरण में थे बल्लिबास धीमी गेन इस पिछ पे अच्छा विकल्प होगा क्या शॉट लगा है फील्डर्स बने दर्शक क्या बढ़िया खेला है कॉन्फिडन शॉट ओ जबर्दस गेन बाजी ऐसी बोलिंग को खेलना नामुम्किन बल्ले बाद जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे बाल बाल बचे बल्ले बाद बहतरी गेन बाजी बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अंकमफर्टबल लगे खरारा शॉर और पहुचा दिया है ग्राउंड के बाहर गेन सीधा बल्ले के बीच से निकली वहाँ स्टेडियम दर्शकों से पूरी तरह से भरा हुआ है और क्रिकेट का अनंद उठा रहे है बड़िया गेन बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज पाउर प्ले की समापती कप्तान आप दो से ज्यादा फील्डर्स थर्टी यार्ड सिर्कल के बाहर रख सकते हैं करारा प्रहार बल्ले बाज का छे रण के लिए लेंग काफी जल्दी पिक की वहाँ पर बल्ले बाज ने गेंबाद अपने प्रिफॉर्ड एंसे गेंबाजी करते हुए और ये छे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा ये कैच इतना असान नहीं है इस शॉर्ट को एग्जेक्यूट करना बल्ले बाजों को अब बाउन्डरीस की आवश रखता है ये रन रेट बढ़ाने के लिए वाह क्या क्लीन बैक स्वेंग छे रन शानदार बल्ले बाजी बोलर को इशारा करके बता रहे हैं कि अगली गेंड कहा जाने वाली है सुन्दर टाइमिंग के साथ ये शॉर्ट कहला है यहां बल्ले बाज ने बूरी तरह से चूग गए बढ़ी अकेन बाजी बल्ले बाज जरूर पिछली गेंड के बारे में सोच रहे होंगे अड़िया गेंड बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्ले बाज ये रही पारी की आखरी गेंड आपके सामने तगणा शॉट बल्ले के एकदब बीच से निकली ये गेंड इनिंग्स की समात्ती सलामी बल्ले बाजों को जल्दी पैड अप करके वापस क्रीज पर उतरना होगा हमें ये अच्छा मुकावला देखने को मिल रहा है विकेट संबाल के खेलना होगा बैटिंग टीम को तेज गेंड बाज को लाया गया है मिडाउन पे भी फिल्डर लगाया गया है बल्ले बाज तैयार अपनी पहली गेंड का सामना करने के लिए आसानी से खेला एक रन के लिए शान दार्शार गेंड सी दी बाँडरी लाइन की तरह जाती हुई विश्वाज बरा शॉट था ये अच्छी बल्ले बाजी दर्शकों ने बड़िया माहौल बनाया आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही हुने अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा किसी भी फॉर्मेट में सिंगल्स और डबल्स सबसे महतुपूर होते हैं सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं अच्छा अच्छा रहन के लिए क्या फूट टाइमिंग थी साधा रण गेन बाजी और देखा अपने बल्ले बाज ने पूरा फाइदा उठाया गेन बाज को अपनी लाइन एंड लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा क्या अपने खेल दिया है क्या दूसरा रंचुरा पाएंगे सम्स के बहुत करीब थी ये त्रो बढ़िया फील्डिंग गेन बाज साइड चेंज करते हुए राउंड विकेट अब गेन बाजी करेंगे आइट हो अच्छा झा दो रन मिल सकते हैं याँ आसानी से खेला एक रन के लिए गेन बाजी काफी डिसिप्लिन रही है अब तक अच्छा शॉर्ड बस सिंगल ही मिलेगा सिंगल लेकर बले बाद अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे हैं अंती मोवर्स के लिए विकेश को हाथ में रखना बहुत ही इंपॉर्टन्ट होगा गेन की गती से बीट हुए बले बाज रुम्बाद चक गेन बाजी और ये गेन बाज अपनी अंदाज में सेलिबरेट करते हुए काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दोरा आए फिल्डिंग टीम जैसा आप देख रहे हैं बड़े खुश है इस विकेट के बाद ये रही पारी की आखरी गेन आपके सामने कमाल कशोड और ये गया नंबा चक्का बहतरीन फिल्डिंग और बोलिंग का प्रदर्शन हमें देखने मिला यहां पर फिल्डिंग टीम ने अपने टोटल को देखते हुए उंदा बोलिंग की कप्तान को दाद देनी पड़ेगी जिस तर